तो फिर से यहाँ पर जो बांग्लादेश की टीम थी यूएसए से हार जाती है। पूरे भारत भर के अंदर ट्विटर के ऊपर ट्रेंड कर रहा था इस मैच के बाद हैशटैग बांग्लादेश। रीजन क्या था? यूएसए से हार सबसे बड़ा। तो ये जो मुकाबला है यह है यूएसए बनाम बांग्लादेश के बीच में। ये तीसरा और अंतिम टी ट्वेंटी I है और यहाँ पे बांग्लादेश की टीम व्हाइट वॉश हो सकती है। यूएसए सीरीज को दो जीरो से लीड कर रही है। ये मैच होगा प्रेरी व्यू क्रिकेट ह्यूस्टन के ऊपर जो टेक्सास के अंदर मौजूद है, जो यूएसए के अंदर है। मैच टाइमिंग है रात के साढ़े आठ बजे। तो सबसे पहले पिछले मैच की समरी देखते हैं क्या हुआ था उसके अंदर। भाई साहब अली खान का स्पेल बड़ा यादगार रहा, उन्होंने क्रूशियल ओवर्स डाले, यॉर्कर डाली, एकदम नेल किया। हुआ क्या, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका पहले बैटिंग करने आती है, इन्होंने 20 ओवर के अंदर 145 का टारगेट दिया 6 विकेट के नुकसान पे। मोनांक पटेल ने कप्तानी पारी खेली, 42 के 38 गेंदों के अंदर एक छोर को संभाल के रखा। एरन जोन्स ने 35 के 34 गेंदों के अंदर, स्टीवन टेलर ने अटैकिंग अंदाज अपनाया था 31 के 28 गेंदों के अंदर। रिशाद हुसैन 4 ओवर डालते हैं, 21 रन खर्च करके 2 विकेट निकालते हैं, सबसे बढ़िया गेंदबाज रहे इस मैच के। शरफुल मुस्ताफिजुर को भी 2-2 सफलता मिली। बांग्लादेश आती है चेस करने, लग रहा था बहुत छोटा सा स्कोर 145 चेस हो जाएगा 15-16 ओवर के अंदर, बट नहीं। नजमुल हुसैन शांतो कप्तान, 36 रन की पारी 34 गेंदों में। मतलब आप देखो वहां से यूएसए की तरफ से मोनांक पटेल उनका कप्तान ज्यादा रन बनाता है, यहां से नजमुल हुसैन शांतो। शाकिब ने 30 किया 23 गेंदों के अंदर, तौहीद हृदय ने 25 के 21 गेंदों के अंदर, और अली खान 3 विकेट निकालते हैं 25 रन खर्च करके। नेत्रावलकर को 2 विकेट मिला 15 रन देके। और यहाँ पे शैडली वन शालुकी जिसके बारे में बात कर रहे थे पहले टी ट्वेंटी में इनको क्यों नहीं खिलाया गया, ये आते हैं मात्र 21 रन खर्च करते हैं, 4 ओवर के अंदर 2 विकेट निकालते हैं और यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका 6 रन से इस मैच को जीत जाती है। और जो सीरीज है 3 मैच की, इसको 2-0 से लीड कर रही है। तो इस मैच के अंदर क्या हो सकता है इसके बारे में बात करेंगे और बहुत सी चीजें जैसे पिच यहाँ पे किस तरह से बिहेव कर रही है और क्यों लो स्कोरिंग मैचेस हो रहे हैं 140 वाले, दोनों टीम्स की स्ट्रेंथ क्या है और किस तरह से प्लेयर्स अभी सीरीज के अंदर खेल रहे हैं, किसकी बॉडी लैंग्वेज कैसी है, इसके बारे में बात करेंगे। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो, फायदा क्या है, लाइनअप्स के बाद कोई भी अपडेट आएगी मैं टेलीग्राम पे दे दूंगा। टेलीग्राम का लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन और नीचे कमेंट सेक्शन में दिया हुआ है। प्रेरी व्यू क्रिकेट क्लब के ऊपर मैच, यहाँ पर 23 मई को मैच खेला गया था, उससे पहले 21 तारीख को मैच हुआ, 25 तारीख को मैच हो रहा है, एक एक दिन का गैप छोड़ के। तो ये USA vs Bangladesh का मैच 144 बनाया था बांग्लादेश ने और इसको I mean USA ने, और बांग्लादेश इसको चेस नहीं कर पाई थी, 138 पे रुक गई। एक सौ तिरपन बनाया, ये बनाया था बांग्लादेश ने पहले बैटिंग करके, फिर यूएसए चेस करने आती है। हरमीत सिंह जो राजस्थान रॉयल्स के क्रिकेटर रह चुके हैं आईपीएल के अंदर, वो आते हैं, 3 बॉल रहते हैं, टारगेट को चेस कर जाते हैं। इंडिया अंडर 19 भी खेला था हरमीत सिंह ने, 168 बना 5 विकेट के नुकसान पे, चेसिंग टीम उसको चेस करके यूएसए यहाँ पर 6 मैचेस खेली भाई साहब, 6 के 6 जीती है। बांग्लादेश 2 खेली है, दोनों हारी है। बैटिंग फर्स्ट 3 चेस करते हुए यहाँ पे 3 मैचेस जीते गए हैं, प्रति ओवर 8.5 के आसपास रन बनते हैं।
और जो पिछला मैच था यूएसए बांग्लादेश का, उस मैच में तेरह विकेट पेसर का था, दो विकेट्स वहाँ पे सिर्फ स्पिनर्स के थे। अभी तक जो छह मैचेस इस वेन्यू के ऊपर खेले गए हैं, पेसर्स ने 43, स्पिनर्स ने 30 विकेट निकाला है। पहली बारी में पेसर का 21, दूसरी पारी के अंदर 22, राइट आर्म पेसर 25, left arm pacer 18 wicket है। स्पिनर्स के पहली बारी में 15, दूसरी बारी में 15, बिल्कुल भेदभाव नहीं हुआ। ऑफ स्पिनर्स का 8, लेग स्पिनर्स का 3, चाइनामैन का 1 और लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर्स का 18 विकेट है। अब मैं आपको पिच की फोटो दिखाता हूँ। ये पिछले मैच की पिच की photo, second T twenty I, ये फर्स्ट टी ट्वेंटी I की फोटो है पिच की। तो आप देख सकते हैं जो ये सरफेस है ना, हल्का सा ड्रायर साइड की तरफ है, बॉल यहाँ पे ग्रिप करती है। टिपिकल आपको जो इंडिया के अंदर क्रिकेट क्लब के मैचेस होते हैं ना, क्लब लेवल के, ऐसी पिच आपको देखने को मिलेगी। क्योंकि स्टेडियम ऐसा आप देखो, अगल बगल में पूरा खुला स्टेडियम है, जिस तरह से स्टेडियम का व्यू आता है। अभी यहाँ पर इन्होंने रेलगाड़ी के जो बक्से होते हैं ना, आपने देखा होगा, ऐसे बक्से लगा लगा के थोड़ा सा यहाँ पे माहौल बनाया है कि कुछ तो है यहाँ, ठीक है, वरना कुछ नहीं था, पूरा ओपन ग्राउंड था ये। ये स्टेडियम का व्यू है, ये एनिमेशन वाला व्यू है। आपको लग रहा हो भाई क्या स्टेडियम दिख रहा है, तो एनिमेटेड व्यू है ये। इन्होंने जब स्टेडियम की नींव रखी थी तब जाके ये ऐसा इन्होंने एनिमेशन बना के दिया था। दोनों टीम से आपस में दो मैचेस खेले और दोनों यूएसए जीते, किसने सोचा होगा। मोनाक पटेल कप्तान साहब ओपन करेंगे स्टीवन टेलर के साथ, लेफ्टी राइटी कॉम्बिनेशन। एंड्रयू गॉस पिछले मैच में डक पे आउट पे, लेकिन बहुत अच्छे प्लेयर। एरन जॉन्स, नीतीश कुमार, फिर आपको यहाँ पे कोरी एंडरसन, हरमीत सिंह, सैडलेवन शालक्विक, जस्टिस सिंह, सौरभ नेत्रावलकर, अली खान दिख जाएंगे। Bangladesh Tanzid Hasan and Soumya Sarkar will open. फिर आते हैं यहाँ पर नजमुल हसन शनांतो, तौहीद हृदय, शाकिब हसन, जाकिर अली, महमूदुल्लाह रियाद, शेख मेहदी हसन, रिशाद हुसैन, मुस्ताफिजुर शरीफुल। टीम चेंजेस कर सकती है इस गेम में, सफीदुन को लाया जा सकता है, चांसेस है, अच्छा प्लेयर है, वो बॉलिंग अच्छी करा लेता है। स्टीवन टेलर दो मैचेस में इक्यावन रन दो विकेट है, बैटिंग फर्स्ट इकतीस, चेस पे बीस, अच्छे टच में दिखा है सीरीज के अंदर। और टॉप कैप्टन ऑप्शन में पिछले गेम में तीन ओवर डाला, उससे पहले भी तीन ओवर डाला। वेन्यू के ऊपर पांच मैच में एक सौ छियासठ रन हर बार यहाँ पे स्टार्ट लिया है, चार विकेट है, साढ़े छः के अंडर इकोनॉमी है, तो player to watch out for me. Monank Patel the captain leading from the front, तीन मैचेस में चौवन रन है, भाई दो आएगा, तीन का ये दो आएगा। दो मैचेस के अंदर हेड में फिफ्टी फोर रन है, बैटिंग फर्स्ट फोर्टी टू, चेस के ऊपर बारह पे रन आउट। वेन्यू के ऊपर भी बहुत अच्छे आंकड़े हैं, पांच मैचेस में एक सौ चौहत्तर रन है, दो फिफ्टी और एक फोर्टीज में स्कोर है, ठीक है, अच्छा प्लेयर है। एंड्रयू गॉस दो मैचेस में तेईस run, batting first zero, chase के ऊपर तेईस, चेस के ऊपर बड़ा स्पेशल होता है और पिछले गेम में डक पे आउट हो गया था बैटिंग फर्स्ट। वेन्यू के ऊपर पांच मैचों में एक सौ चौंतीस रन, ऐसा नहीं कि बैटिंग फर्स्ट में कुछ नहीं करेगा, बस मैं आपको ये बता रहा हूँ अपने करियर के अंदर से जो कीर्तिमान रचे हैं बड़े बड़े, वो चेस करते हुए रचे हैं।
एरन जोन्स दो मैचेस में उनचालीस रन, बैटिंग फर्स्ट पैंतीस, इसके ऊपर चार, वेन्यू के ऊपर छह मैचेस में तिरानवे रन है। लास्ट गेम में थोड़ा ठीक खेल गया, वरना इसका जो फॉर्म था ना मेरे हिसाब से ड्रॉप ना हो जाए, ये ऐसा फॉर्म था इस बंदे का। वाइस कैप्टन है इस टीम का ये, जी हाँ वाइस कैप्टन कर रहा है। कोरी एंडरसन सात मैचेस में एक सौ चौहत्तर run with the bat with the ball, दोनों तरफ से आपको वैल्यू दिख जाती है। लास्ट गेम में बहुत अच्छा इसका योगदान रहा विद द बॉल, एक विकेट निकाला क्रूशल। वेन्यू के ऊपर पांच मैच में एक सौ अट्ठाईस रन से एक विकेट है। हरमित सिंह तीन मैचेस में तय तीन, यार कैसे लिख रहा है डिजाइनर, क्लास लेनी पड़ेगी यार, यहाँ तो मैंने लिखा है ये, पहले मैं चेक कर लूँ वरना भाई की मैं क्लास लूँगा आज। तीन मैंने लिखा है या उस भाई ने लिखा है, या आ गया मेरा यूएसए वाला सेक्शन। भाई क्या ही बोलूँ उस बंदे को मैं, गलती उसकी नहीं है मेरी है, गलती उसकी नहीं भाई साहब मेरी ही है। जी भाइयों क्षमा चाहता हूँ डिजाइनर भाई, मैं हूँ चूतिया, तू, तू नहीं है भाई। दो मैचेस में तैंतीस रन जीरो विकेट है, बॉलिंग फर्स्ट बॉलिंग सेकंड, दो बार विकेटलेस भी है ये। विद द बैट वैल्यू देके जा सकता है। लास्ट गेम में दो ओवर का स्पेल था, ज़्यादा ओवर नहीं डालता है, ये ऐसी लफड़ा है इसका। बस दिक्कत यह है कि बॉलिंग सेकंड में ज़्यादा अच्छे आंकड़े थे, लास्ट गेम में विकेटलेस चला गया अनएक्सपेक्टेडली। नीतीश कुमार का सत्रह रन है, बैटिंग फर्स्ट सात नाबाद, चेस के ऊपर दस, वेन्यू के ऊपर तीन मैचेस में एट्टी वन रन से। टॉप ऑर्डर कोलैप्स होगा तो नीतीश की परफॉर्मेंस आएगी। जैसे अभी तेईस तारीख को उसका बर्थडे भी था जितना मुझे याद आ रहा है। शैडली वन शाल्क्विक एक मैच में दो विकेट है, बॉलिंग सेकंड करते हुए। वेन्यू के ऊपर पांच मैचों में आठ विकेट है, अद्भुत ये गेंदबाज है। इसके बारे में पहले टी ट्वेंटी में भी बहुत ज़्यादा बात करी थी, वाइस कैप्टनसी ऑप्शन में था मेरे लिए उस मैच में। जैसे सिंह का दो में दो विकेट्स, वेन्यू के ऊपर पाँच में पाँच, एक आध दो ओवर डाल लेता है। सौरभ नेत्रावल गो टू बॉलर इस टीम का। वेन्यू के ऊपर इस भाई साहब के दो मैचेस में तीन विकेट्स हैं, I mean head to head के अंदर दो मैचेस में तीन विकेट है, हेड टू हेड के अंदर छः मैचेस के अंदर आठ विकेट है, अच्छा आएगा ठीक है। बॉलिंग फर्स्ट तीन में चार, बॉलिंग सेकंड भी तीन में चार विकेट्स हैं। लास्ट गेम में बोल्ड किया था इसने मुस्ताफिजुर को, जहाँ से थोड़ा सा गेम और शिफ्ट हुआ। अली खान का दो में चार, अद्भुत गेंदबाज, यॉर्कर स्पेशलिस्ट। अब देखो पिछले गेम में नेतारोल का पहला, तीसरा, उन्नीसवां, अली खान का दूसरा, छठवां, अठारहवां, बीसवां, एक खासियत है, दो डेथ में डालता है। स्टीवन टेलर चौथा, बारहवां, चौदहवां, जस्सी सिंह का पांचवा, सोलहवां, शैडली वन शालक्विक सातवां, नौवां, पंद्रहवां, सत्रहवां, हरमित आठवां, दसवां, कोरी एंडरसन का ग्यारहवां, तेरहवां था। तानजीद हसन, इससे लास्ट गेम में बहुत एक्सपेक्टेशंस थी, बहुत अच्छी पारी खेल के आ रहा था ये। हमने जिम्बाब्वे के अगेंस्ट सीरीज देखी थी बांग्लादेश के अंदर, बहुत अच्छा खेला लड़का, बहुत टैलेंटेड प्लेयर है। फॉर्म देखो उन्नीस दो बावन इक्कीस अठारह छियासठ नाबाद उनचालीस बयालीस छत्तीस, मतलब कमाल का प्लेयर है। सौम्य सरकार दो मैचेस में बीस run, pure hit and type player, आ गया तो पार, ऐसा क्रिकेटर है, रिस्क लेके खेलता है बहुत ज़्यादा। वेन्यू के ऊपर दो मैचेस के अंदर कुल मिला के बीस रन है, बैटिंग फर्स्ट चौदह, I mean बीस आएगा, बीस, चेस के ऊपर जीरो।
नजमुल हसन सैनातो दो मैचेस के अंदर थर्टी नाइन रन है और भाई ने क्या किया हुआ है, बैटिंग फर्स्ट तीन, चेस के ऊपर छत्तीस पे रन आउट हुआ है लास्ट गेम के अंदर। तौहीद हृदय का दो मैचेस में eighty three, batting first fifty eight, chase के ऊपर पच्चीस, same for the venue. Shakib Hasan का दो मैचेस में छत्तीस रन, ऐसा बहुत कम होता है कि शाकिब भाई विकेटलेस चले जाए। दो दो मैचेस हो गए हैं सीरीज के, भाई क्या चल रहा है ये। महमूदुल्लाह का दो मैच में चौंतीस रन, लास्ट गेम में बॉलिंग नहीं कराई, विद the bat योगदान रहा सिर्फ तीन रनों का। जाकिर अली कहाँ गए, दो मैचेस में तेरह रन, वेन्यू के ऊपर भी। Rishad Hossain with the bat with the ball आपको वैल्यू दी जाता है। लास्ट टाइम भी हमने बात करी थी, बहुत ही स्पेशल क्रिकेटर है, विकेट टेकर है, चाहे मार खा जाए, लेकिन लास्ट गेम में इक्कीस रन दिया, चार ओवर के अंदर दो विकेट निकाले, बड़ा ही किफ़ायती स्पेल रहा है इसका, बैक कर सकते हैं आप इसको फैंटेसी टीम में। तानजिम हसन शाकिब थोड़ा ऐसा अनलकी रहा लास्ट गेम में, विकेटलेस बॉलिंग फर्स्ट। शरफुल का दो में तीन विकेट्स, जिसने दो विकेट निकाला। मुस्तफिजुर भी हर गेम में विकेट्स निकाल ही रहा है, बट मार खा रहा है। शरफुद्दीन का फॉर्म तीन एक तीन एक जीरो दो दो तीन, मतलब गजब का प्लेयर है, बैटिंग भी कर लेते हैं ना शरफुद्दीन, फायदा ही है। शाकिब के बदले तानजिम शाकिब के बदले सैफुद्दीन को खिलाना चाहिए था इनको, गलती करी बहुत बड़ी। बैटिंग को डेप्थ दो, टस्किन अवेलेबल नहीं है सीरीज के अंदर जितना मैंने सुना है, खेले तो और अच्छा है। शरफुल का पहला, तीसरा, पंद्रहवा, उन्नीसवां, तानजिम साकिब का दूसरा, चौथा, तेरहवा, अठारहवां, फिस का पांचवा, दसवां, सत्रहवां, बीसवां, शाकिब का था तानजिम शाकिब, नहीं यह शाकिब उल हसन, छठवां, आठवां, बारहवां, सोलहवां, रिशाद का सातवां, नौवां, ग्यारहवां, चौदहवां। मैचअप्स देखते हैं तो ऐसा कोई खास मैचअप अभी तक बन के उभरा नहीं है। एक एंड्री गॉस वर्सेस रिशाद हुसैन का है, आठ बॉलों में चौदह रन, दो इनिंग्स में दो बार आउट किया। एरन जॉन्स के जो है मुस्तफिजुर के पास फोन नंबर डायल है, आठ बॉलों में छः रन दे के दो इनिंग्स में दो बार आउट किया। Corey Anderson versus Shakib Al Hasan, छः इनिंग्स में दो बार आउट किया, तैंतीस बॉलों में इकतालीस रन है। अब बांग्लादेश के बैटर्स को देखते हैं। <clears throat> सौम्या सरकार को नेत्रावलकर से दिक्कत होगी, ये हमने बात भी करी थी। Left arm pacer Soumya Sarkar left arm pacer को अच्छे से नहीं खेल पा रहा कुछ समय से। स्टीवन टेलर ऑफ स्पिनर है, वो उसको आउट कर सकता है अगर पावर प्ले में बॉलिंग करने आ गया। लास्ट गेम में जो अपने स्टीवन टेलर थे उसने डाला था पावर प्ले में चौथा ओवर, उससे पहले छठवां ओवर, तो पावर प्ले में स्टीवन टेलर एक ओवर डालता है और पहले भी आ सकता है अगर दोनों लेफ्टी बैटर ज़्यादा अटैक करके खेलने लग जाए तो। फिर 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 कोई ऐसा मैचअप नहीं है। शाकिब वर्सेस कोरी एंडरसन देखने को हमको मिला और नॉर्मल है यार, एक एक बार आउट किया हुआ है। कॉमन कैप्टन शाकिब मुस्तफिजुर अलग जाना है, तो ये सेम है जो मैंने लास्ट मैचेस में रखा है। तो Steven Taylor, Shadley van Schalkwyk, Corey Anderson भी आपके लिए एक अच्छा पिक हो सकता है एज अ कैप्टनसी के तौर पे। क्या हो गया मेरे भाई? तो कीपिंग सेक्शन से स्टार्ट करते हैं। मोनाक पटेल, एंड्रयू गॉस आपको दिख जाते हैं तो मैं एंड्रयू गॉस को बैक करूंगा। यही कहते हैं ना भाई इस बंदे को एंड्रयू गॉस, क्या पता मैं एंड्रयू गॉस गॉस करके भाई का नाम ही बिगाड़ दूं। इसका सर्च करके देखता हूँ आपके सामने, थोड़ी मस्ती भी हो जाएगी। एंड्रियस गॉस। ये आजा, क्यों बेइज्जती करा रहा है मेरी हर टाइम यार। जो भी मैं दिखाने जाता हूँ थोड़ा सा और स्मार्ट बनने, वहाँ मेरी लग जाती है हमेशा। इसको कहते हैं एंड्रिस गुस, एंड्रिस गुस कहते हैं भाई, क्या बात है। ये देखो, सुनाओ आपको मैं क्या कहते हैं,
According to Wikipedia, Andries Gous is a South African.
Andries Gous, Gous ही कहते हैं यार, पता नहीं क्या क्या लिखा रहता है गूगल के द्वारा। बंद करो इसको। तो मोनांक पटेल और एंड्री, एंड्रियस गॉस को मैं बैक करूंगा, दोनों बहुत अच्छे क्रिकेटर्स हैं, वैल्यू देते हैं आपको, टॉप ऑर्डर में बैटिंग करते हैं। लिटन दास के लिए तो आप प्रीफर कर सकते हो, बट मैं आता हूँ बैटर सेक्शन की तरफ। इसके अंदर सबसे महत्वपूर्ण प्लेयर आपको दिख जाते हैं तानजीद हसन और तौहीद हृदय। तानजिन हसन पिछले गेम में खेला, सिर्फ एक ही मैच में चौंतीस पॉइंट दे गया, बहुत अच्छा प्लेयर है। नजमुल हुसैन शांतो तो फॉर्म से जूझ रहा है और क्वेश्चन मार्क लग गए हैं इस प्लेयर के ऊपर। आप कप्तान हो उस टीम के, बट आपने क्या किया अभी तक? कुछ नहीं किया। आप जाके जिम्बाब्वे में रन नहीं कर रहे थे, मतलब जिम्बाब्वे वाली सीरीज में रन नहीं कर रहे थे, बांग्लादेश में सीरीज थी वो। तो दो प्लेयर्स मेरे मस्ट का महमूदुल्लाह लास्ट मिनट पे देखते हैं, बॉलिंग कराने आ सकता है, यूज स्ट्राइकर स्पिन होती है तो। शाकिब सागले बन जाए शालक्विक, इसके बारे में बहुत डिटेल से बात किया था हमने पहले मैच में और मैं देख के शौक था। पिछले मैच में इसको सिर्फ उन्नीस परसेंट जनता ने लिया। ये मैच मैं कवर नहीं कर पाया, मतलब टेलीग्राम पे पक्का टीम में होता, वाइस कैप्टन भी करता है इस बंदे को मैं। Corey Anderson, Steven Taylor must pick. यहाँ से रिसाद हुसैन भी हमने पहले मैच में बैक किया था, इस गेम में भी बैक करूंगा मैं। बॉलिंग सेक्शन में आते हैं, मुस्तफिजुर को ले लो। अली खान आपके लिए एक स्ट्रेट फॉरवर्ड पिक। इसमें सब रोटेट करना तो आप करिए नेत्रावलकर को, शरफुल इस्लाम को, डिपेंडिंग ऑन the situation. मैं एंड्रियस गॉस को निकाल देता हूँ फिलहाल और मैं ले लेता हूँ शरफुल इस्लाम को, अगर इनकी टीम पहले गेंदबाजी करती है। नेत्रावालकर एक विकेट टेकिंग ऑप्शन है, कैप्टन कर देंगे इस गेम के अंदर हम। स्टीवन टेलर अच्छा ऑप्शन है, ओपन कर रहा है, वैल्यू विद the ball है, या फिर आप चले जाइए शाकिब के साथ। ये अब नहीं तो कब आप परफॉर्मेंस दोगे, ये वाली बात है। बॉलिंग से तो कुछ किया नहीं इस भाई ने, बट ये गेम इनके लिए स्पेशल हो सकता है। देखते रहिए Stats Guruji, आपसे मिलता हूँ टेलीग्राम के ऊपर। जय हिंद, सी सून। बहुत बहुत धन्यवाद अपने इस तीन मैच के सीरीज में सपोर्ट बना के रखा।